हेलो दोस्तों, आपने एक बार फिर यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइस आज की वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आ गया हूँ। अभी अभी आपकी आंसर की जारी कर दी गई है यूपीसीईटी की। गाइस यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा गवर्नमेंट कॉलेज आपको कैसे मिलेगा, कितने नंबर पर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, कितने नंबर पर आपको यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। ठीक है गाइस, मैं यहाँ पर आपको जो भी आपके कोर्सेज़ हैं उनके हिसाब से आपको यहाँ पर कट ऑफ बताने वाला हूँ। कट ऑफ आपकी बहुत ही कम जाएगी, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। गाइस वीडियो को ध्यान से देखना है। यहाँ पर मैं आपको सभी कोर्सेज़ की कट ऑफ बताने वाला हूँ। आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चलेंगे, सभी बच्चे सपोर्ट करते हुए चलेंगे। मैं आपको बता दूंगा कितने नंबर पर आपको यहाँ पर बीटेक वालों को कॉलेज मिलेगा, एमबीए वालों को, बी फार्मा वालों को, एमसीए वालों को। ठीक है गाइस, पूरा मैं आपको कट ऑफ बताने वाला हूँ, एक एक जानकारी आपको बेहतरीन तरीके से देने वाला हूं। आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए चलेंगे। आंसर की आपकी आ चुकी है, यूट्यूब की सबसे बेहतरीन वीडियो है गाइस। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, तो गाइज नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जाएंगे, बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। गाइज वीडियो को लाइक करते हुए ज़रूर चलना। यहाँ पर आपकी कट ऑफ बहुत ही कम जाने वाली है, जल्दी से पूरी जानकारी ले लेते हैं, कितना आपका कोर्स के हिसाब से आपका कट ऑफ जाएगा देख लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैं कोर्स के हिसाब से आपको बताने वाला हूँ। पहले मैं बताऊंगा आपका बी फार्मा वालों को कितने नंबर पर आपका कॉलेज मिलेगा। अगर आपके इतने नंबर है तो गाइज आप लोगों के लिए बधाई हो। बीटेक वालों को कितने पे कॉलेज मिलेगा, एमसीए वालों को कितने पे और एमबीए वालों को कितने पे कॉलेज आपका मिलेगा। आगे बढ़ लेते हैं गाइज, आपके कम से कम इतने परसेंट नंबर होने चाहिए। गाइज अगर आप लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, कम से कम आपके 25% नंबर आपके जनरल में होने चाहिए, ठीक है। और एस सी एस टी में, सॉरी जनरल और ओबीसी में आपके 25% नंबर होने चाहिए। अगर आप लोग एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो 20% कम से कम आपके नंबर होने चाहिए, तभी आप लोग काउंसलिंग कर पाओगे, तभी आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज ले पाओगे। ठीक है गाइस, अब मैं आपको बता देता हूँ कितने नंबर पर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। सभी जितने भी कोर्स हैं, चाहे एम बी ए हो, बी टेक हो, कोई भी कोर्स हो, आंसर की आने के बाद में अगर आपके इतने नंबर है तो गाइस आप लोगों को बधाई हो। उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए ज़रूर चल रहे होंगे। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं कितना कट ऑफ आपका जाएगा। तो गाइस पहले हम बात कर लेते हैं आपकी बी फार्मा वालों की 2021 कट ऑफ क्या रहेगी, जो भी आपकी आंसर की आई है उसके हिसाब से आपकी कट ऑफ क्या रहेगी। गाइस अगर आप लोग बी फार्मा से बिलोंग करते हो गाइज मैं आपको यहाँ पर एक जनरल क्राइटेरिया बताऊंगा, लेकिन आप लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे आपके नंबर कितने हैं, कैटेगरी क्या है। ठीक है गाइज, कौन से कोर्स आपका है, बीटेक है, एमबीए है, एमसीए है या आपका बी फार्मा है। आप अपना कोर्स बताओगे, नंबर, कैटेगरी, कोर्स, सारी चीज़ें आप लोग बताओगे। मैं एक एक बच्चे का कमेंट का रिप्लाई दूंगा। पहले मैं बी फार्मा वालों की बात कर लेता हूं। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, ये मैं जनरल और ओबीसी के लिए बता देता हूं पहले। बी फार्मा वालों के लिए अगर आपके गवर्नमेंट कॉलेज आपको चाहिए, अगर आपके यहाँ पर 300 से लेकर 300 प्लस भी नंबर हैं तो गाइज़ आपको गवर्नमेंट कॉलेज बेहतरीन मिलेगा। प्राइवेट के लिए अगर मैं बात करूं, प्राइवेट के लिए गाइज़ अगर प्राइवेट कॉलेज आप लोग चाहते हो, अगर आप लोगों के गाइज़ 180 से 200 तक भी नंबर है तो आपको प्राइवेट कॉलेज आराम से मिल जाएगा। ओके गाइज़, ये बी फार्मा 2021 के लिए कट ऑफ रहेगा। ठीक है गाइज़, आगे बढ़ लेते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ बीटेक वालों के लिए क्या रहेगा। बीटेक वालों की भी बात कर लेता हूँ मैं एक बार। ठीक है, बीटेक वालों के लिए भी मैं बता देता हूँ कितना कट ऑफ जाएगा। ओके गाइज़, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज़ अगर बीटेक वालों की बात करूँ मैं, उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। गाइज़ लाइक करने में कुछ नहीं जा रहा, अगर आपको लगता है कि वीडियो पसंद आ रही है लाइक जरूर कर देंगे। अगर बीटेक वालों की बात करूं, गवर्नमेंट कॉलेज अगर आप लोग चाहते हो, अगर आपके 280 से लेकर 300 भी नंबर हैं, गाइज़ आपका पेपर का लेवल इस बार बहुत अच्छा था, घबराने की ज़रूरत नहीं है, कट ऑफ आपकी यही जाने वाला है। 200 से लेकर अगर 280 से लेकर 300 भी नंबर हैं तो गाइज़ आंख मीच के आप लोग काउंसलिंग करना, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। बात करूं मैं अगर प्राइवेट कॉलेज की, प्राइवेट कॉलेज बेहतरीन चाहता हो चाहते हो तो गाइज़ आपके 170 से 180 भी नंबर है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये मैं बता रहा हूँ जनरल ओबीसी की बात कर लेता हूँ। एसटी एससी की इनसे भी कम जाएगी, एसटी एससी वालों की इनसे भी कम जाएगी। अगर आपके इनसे भी कम नंबर है, अगर आप लोग शेड्यूल्ड कास्ट में हैं तो गाइज़ आपको घबराना नहीं है, आपको कॉलेज मिलेगा बेहतरीन। आंसर की आने के बाद में यही आपके सटीक कट ऑफ है। आगे बढ़ लेते हैं, एमबीए वालों की भी बात कर लेते हैं। मैं आपको एमबीए वालों का भी बता देता हूं कट ऑफ। ठीक है गाइज, एमबीए वालों का 2021 कट ऑफ क्या रहेगा आंसर की आने के बाद में। ओके गाइज, देखो एमबीए वालों में अगर आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज चाहते हो तो गाइज 100% मैं बात बता रहा हूँ आपको, 220 से लेकर अगर आपके 240 भी नंबर है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है गाइज, अगर आप लोग प्राइवेट कॉलेज चाहते हो बढ़िया वाला, तो गाइज अगर आपके 150 प्लस भी नंबर हैं तो गाइज आपको गवर्नमेंट कॉलेज प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। जनरल और ओबीसी की बात कर रहा हूं मैं। अगर आप लोग एसटी एससी से बिलोंग करते हो, कोई भी नीचे वाली कास्ट है, तो गाइज आप लोगों को इनसे भी कम पर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। तो इतने नंबर अगर आपके हैं तो एमबीए वालों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है गाइस, पहली बार चैनल पे आए हो सब्सक्राइब कर देना। अभी आपको एमसीए वालों का भी बताने वाला हूँ, एमसीए वालों का बचा हुआ है। ठीक है गाइस, वीडियो को लाइक कर देंगे, अगर वीडियो पसंद आए नीचे लिख देंगे नाइस वीडियो। ठीक है, ओके गाइस, सब्सक्राइब कर लेंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। अब मैं आपको बता देता हूँ एमसीए वालों का कट ऑफ क्या रहेगा। मुझे कमेंट करके बताना अपने नंबर, अपनी कैटेगरी, अपना कोर्स। ठीक है गाइस, मैं आपको बता दूंगा काउंसलिंग के टाइम पे आपको बेहतरीन कॉलेज मिलेगा। एमसीए 2021 की मैं अगर बात करूं, ठीक है, मास्टर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। ठीक है गाइस, अगर आप लोग एमसीए का कॉलेज चाहते हो तो गाइस अगर आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज चाहते हो, अगर आपके इतने नंबर हैं, 200 प्लस इतने नंबर हैं, तो आपको बेहतरीन गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। पेपर का लेवल आपका बहुत हाई था इस बार, आपको पता होगा खुद भी। अगर मैं बात करूं प्राइवेट कॉलेज की, प्राइवेट में अगर आप लोगों के यहाँ पर 150 प्लस भी नंबर हैं तो गाइस 100% आप लोग तैयार हो जाओ गवर्नमेंट कॉलेज के लिए। ठीक है गाइस, ये मैंने आपको कोर्स के हिसाब से आंसर की के बाद में आपका कट ऑफ बता दिया है। रिजल्ट आपका जल्दी आ जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है वीडियो मेहनत से बनती है तो गाइस लाइक करके जाना। भगवान करे आपके सपने सच हो, आपका सिलेक्शन हो और मुझे खुशी होगी। सब्सक्राइब कर लेंगे नीचे लाल कलर का बटन दबाकर सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। ओके गाइस, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और हाँ, सबसे बड़ी बात ये, काउंसलिंग करते टाइम पे आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपको जो भी कॉलेज चूज़ करना है, ठीक है गाइस, जो भी आपको कॉलेज चूज़ करना है एक बार में ही चूज़ करेंगे। अगर आप लोग उसको बार-बार ऑप्शन को बदलोगे तो गाइस आपको वहाँ पर दिक्कत हो सकती है, एरर शो कर सकता है, उससे आपको कॉलेज लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो पहले ही सोच समझ के आप लोगों को कॉलेज चूज़ करने हैं। ठीक है गाइस, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, लाइक करके ज़रूर जाना।